क्लास 3 इंटरनाशनल साइन्स ओलम्पियाड की मैं हम तयारी करा रहे हैं और पहुत चुके हैं हम चैप्टर नंबर 4 पे बहुत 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 इंटरस्टिंग टॉपिक है यानि कि different type की house उसमें जो material use होता है और पता है मैं मैं इसमें आपको बहुत सारी details भी देंगी इस chapter को बहुत ध्यान से समझना clothing यानि कि different type के कपड़े जो की different states में पहने जाते हैं मैं मैं आपको show करेंगी ठीक है occupation होता है आप किस तरीके की काम करते हो ठीक है वो भी इसमें हम discuss करेंगे तो छोटी सी बाते इसमें बताई हैं कि घर की साफ सफाई कैसे रखनी चाहिए घर में ventilation होना चाहिए घर में different type के rooms होने चाहिए और natural और man made fibers क्या होते हैं डिफरेंट डरीके का कपड़ा जो हम डिफरेंट मौसम में पहनते हैं और occupation लोगों के डिफरेंट डिफरेंट व्यवसाए तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो हमारा most beautiful और प्यारी चीज है हमारे पास हो है हमारा घर सबका घर सबको बहुत अच्छा लगता है लेकिन घर की कुछ good qualities होनी चाहिए जैसे उसमें बहुत sunlight आने चाहिए उसमें air आने चाहिए उसमें door windows होने चाहिए उसमें wire netting होने चाहिए जाली के दरवाजे होने चाहिए जिससे की आपके अंदर mosquitoes, flies और insects ना आ पाएं ठीक है और बहुत सारी sunlight आने चाहिए जिससे की अंदर की germs मर ज चाहिए इससे हम अपने घर को साफ और स्वच रख सकते हैं इसमें जो बात नहीं दी है वो मैं बताती हूँ कि kitchen का drainage system है वो बहुत अच्छा होना चाहिए जो properly सारे waste पानी को अच्छे से ले जाए पाथरूम के अंदर जो आपकी potty होती है उसका sewage बहुत अच्छा होना च चाहिए ठीक है wash basin में pipes clean होने चाहिए वो भी drainage system में आते हैं ठीक है अब different अडिके के गहरों के बारे में हम यहां पर discuss करेंगे बेटा दो टाइप के घर होते हैं कच्छा हूस पक्का हूस कच्छा हूस वो होते हैं जो की bamboo से बनते हैं straw से बनते हैं stick से बनते हैं ठीक है आप सब लोग यह वाले घर के type ज़्यादा तर village में देखते हैं ठीक है पक्का हूस वो होते हैं जो city में बनते हैं जिसको cement से बनाते हैं और brick से बनाते हैं stone से बनाते हैं concrete से बनाते हैं और इसमें बहुत सारे कमरे होते हैं लेकिन पक्का हूस भी बहुत तरिके के होते हैं वो bungalow होते हैं वो multi-storied buildings होती हैं वो flats होते हैं ठीक है और अलग अलग जगवा पर अलग अलग तरिके के घर होते हैं जैसे यह है एक igloo अगलू होता है उन areas में जो बहुत ठंडे जगए होती हैं और यहां प बहुत वाले इरिया में ayo स्टेल्ट हाउस इन कि बारष में पानी घर में ना आया और घर ना ढुबे इन चीजों को ये जो बंबू जिन पए खड़े रहते हैं इस तेन रहते हैं वोडन पॉल को और बहुत ही वियूटी फूल होती कभी आप केहला जाओ तो हाउस पूल मे जरूर जाना बहुत अच्छे आप धिले धिले चलते चलते लहरों पे अपने आपको इंजॉई करा सकते हो वहाँ पे छोटा सा किचन होता है छोटा सा बाथरूम होता है छोटा सा वहाँ पे लिविंग एरिया होता है और आप इसमें सवारी कर सकते हो ठीक है बंजारे जो ल इती वैन को जिसमें लोग रहते हैं वो चैरवन कहते हैं चीक है जाद अता हीरो फिरोईंस भी न कैरवन में तयार हो जाते हैं और कैरवन के बहाद आके शुटिंग करके फिर उसमें चले जाते हैं अंदर बिल्कु घर जैसा महौल होता है ठीक है तो ये था हाउस का discussion अब है different type के clothes जो आप different season में पहनते हैं यह सब नजा बहुत ही आसान है कि हम season के according कपड़े पहनते हैं हम जो है वो fiber के according जैसे कि natural और man-made fiber के ही पहनते हैं synthetic fiber होता है जैसकि नाइनन और वो सब ना चुबता है body में तो उससे पहन के हमें अराम नहीं आता कुछ natural fibers होते हैं जैसे कि cotton, jute और कुछ animal fibers होते हैं जैसे कि wool और silk यह सब हमें animals से मिलते हैं कुछ man-made fibers होते हैं मैंने जो बताया जो synthetic होते हैं जैसे कि nylon, acrylic, polyester यह सब man-made items होते हैं इन्हें synthetic fiber भी कहते हैं important है उसके बाद जो third topic is chapter में discuss किया है वो है occupation occupation होता है कि हम पैसे कमाने के लिए अलग-अलग तरिके की job करते हैं जैसे tailor क्या करता है, कपड़े सिलता है carpenter क्या करता है, वो लकडी का समान मनाता है, cobbler क्या करता है, जूते बनाता है, जूते साफ करता है, plumber क्या करता है, repair करता है, taps को मैसन का करता है मैसन होता है एक laborer जो की मजदूर होता है वो घर बनाता है green grocer क्या करता है green grocer होता है जो दुकान पे बेचता है समान परचूने का समान vendors होते हैं hawkers होते हैं जो ठिला लेके बेचते हैं इसी तरीके की different occupation होती है नर्स की होती है, टीचर की होती है, प्रिंसिपल की होती है, लौयर की job होती है, पुलिसमेन की job होती है, सिक्योर्टी गार्ड की job होती है, बहुत सारी jobs इस तरीके की occupations होते हैं, ठीक है, अब आगे मैं हम इस chapter में discuss करेंगे हमारे practice questions, बहुत ध्यान से सुनिएगा, सबसे पहले इनों ने हमें कुछ relationship दिखाई है और मैं आपको ये chart show कर रही हूँ जिस chart में different states में पहने जाने वाली different कपडों के नाम है तो घागरा चोली गुजरात में पहने जाती है तो मेखला चादर जो है वो कहां पहने जाती है तो मेखला चादर का जो answer है वो है असाम ठीक है मेखला चादर असाम में पहने जाती है आपको हर state की dress का नाम पता होना चाहिए और आप मेरी वीडियो के तुरू ही ये पसंद ये समझ सकते हो ठीक है clothes are made up of which material x है which in turn is made up of y material we get y from z तो ये सारे option है c के देखो cloths are made up of fabric which in turn is made up of fiber fiber होते है रेशे यानि की धागे and we get fibers from plants or animals रेशे हमें plants or animals से मिलते है तो सारे option हमारे c है fabric कपडे को ही कहते है ठीक है the boy shown in the given picture is supposed to be in his वह ये कैंसे कपडों में होगा ये जो बच्चा ब्रश कर रहा है ये बाथरूम में दिख रहा है क्योंकि ब्रश हम बाथरूम में ही करते है select the correct statement about the clothes made of fiber obtained from plants shown here select the correct statement about the clothes ठीक है they trap air they keep us cool हाँ ये है cotton का पौधा तो cotton के कपड़ा आपको क्या देता है वह हमें थंडक पहुंचाता है they are waterproof बिल्कुल भी नहीं they cannot be one बिल्कुल भी नहीं so correct option is the B part आपको reason पता होना चीए कि आपका ये option क्यों करेक्ट है fifth पर चलते हैं A dash and dash is generally made using the material shown here ठीक है चलो बई igloo pukka house caravan kaccha house जो पड़ पट्टी जो होती है kaccha house की वो bamboo से बनती है और straw यहां पर लगा होता है और यहां पर bamboo pole होते है तो सही है kaccha house is the correct option sixth पर चलते है read the statement given by four children and select the one who made the correct statement बच्चों ने क्या क्या कहा है the carpenter paints बच्ची क्या कह रही है paints the doors and windows of the house carpenter mason fits the repairs and repairs the water pipe नहीं carpenter करता है the tailor stitches the clothes अगर उसर sales medicine यह भी गलत कह रही है auntie यह भी गलत कर रही है कीरती सही कह रही है और वैभव तो बिल्कुली गलत कह रहा है so correct option is C part seventh पर चलते है P dash is the house used by the people who keep moving from one place to another क्या बनाते है वो जगे जगे जाकर जो अपना खर बदलती रहते है वो बनाते हैं tent अरे बच्च नहीं हो गया tent बनाते हैं X is a clothing worn in winter winter में पहनी जाती है यह चीज while Y is a clothing worn in summer Y summer में पहनी जाती है select the correct option regarding X and Y X जो है raincoat है winter में पहनते हो raincoat गुद्दू हो क्या और jacket पहनते हो summer में तो X can be cotton winter में cotton बिल्कुल भी नहीं X is made up of natural fiber while Y is made up of man-made fiber नहीं अरे विंटर में तो हम पहनेंगे गरम चीज और summer में पहनेंगे हम cotton आइटम तो कोई option ठीक लगनी रहा मुझे तो इसमें हम डाल देंगे none of these is the correct option ठीक है आगे बढ़ते हैं unscrambled the given letters बड़े मज़ा आता है unscrambled करने में चलो ढूंडो और पताओ वन यूज़ थ्रेड नीडल और कोबलर कोबल भी एलियार टेलर कौन यूज़ करता है इस अरे आइटम प्लमबर नर्स कौन यूज़ करता है दागा yok और न시कर यूज़ करता है कोबलर यूज़ करता है तो में परी चलाई करता है है सब्सक्राइब um रहें घुझ देडल है इस वहत करेक्ट प्सन सब्सक्राइब आगे बढ़ते हैं the house shown in the given picture is favorable for which of the following areas इस type का house कहा होगा वाओ में को भी ची ऐसा गर आपको भी चीए जली बताओ फिर इस option sloping roof है देखो नीचे गिर रहा है तो sloping roof होता है जहां पर snowfall होती है rainfall होती है जैसे कि snow हो तो गिर जाए rainfall हो तो गिर जाए है which of the following items are used for cleaning purpose in the house house कि से clean करते हो डस्टर से करते हैं करते हैं और मॉप से भी करते हैं करते हैं यह क्या है यह है वेक्यूम क्लिनेस से भी करते हैं तो कैशी से तो बिल्कुल भी नहीं करते हैं सब a c और d बताओ किसमें a c d हां तो यह मिल चुका है में बी ऑप्शन में तो करेक्ट ऑप्शन है बी कौनसी स्टेट्मेंट इंकरेक्ट है वी शुद अलाव सनलाइट तो एंटर आवर हाउस बिकॉल सही है वाई वी शुद पूट अवायर मेश अन विंडो तो स्टॉप देंट्री ऑफ दस्ट लाइट नहीं नहीं इसले नहीं करते गलत बात यह तो इसले करते हैं जिसले नहीं इंसेक्ट सना है वी शुद वेलकम और गेस्ट इन लिविंग रूम बिल्कुल ठीक है तो वी शुद यूज ब्रेक्ट सीमें तो मेक द पर्मनेंट हाउस अस दे मेक अस्ट्रॉंग बिल्कुल ठीक है तो रॉंग ऑप्शन इस बी पाट हागे चलते हैं थर्टीन पे इंकरेक्ट मैच करता है फार्मर इसका क्या करेगा नहीं तो रॉंग ऑप्शन है डी वाला यह तो पुताई के लिए यूज होता है वाई वाइट वाइट वॉच के लिए विच आप दीज कैन एक्स्प्लेंग रीजन फॉर मढ हाउस बिंग कॉमन इन होट डेजर्ट एरिया होट यह तो कोई आंसर ही नहीं हुआ मढ हाउसेज रिमेन कंपेटिवली वार्मर इन समस्त यह दुना आंसर सही लग रहे है मुझे सो करेक्ट ऑप्शन है ए और बी इसका आंसर सही बैट रहा है डी ऑप्शन यानि की ठीक है सिलेक्ट दे इनकरेक्ट मैच को सही करो टेंट में नॉमाड्स रहते हैं ठीक है इगलू मैस्की मोज रहते हैं यास सपैनर्स जो है उसमें बारबर रहते हैं चेन टूल जो है मिकैनिक यूज करते है यह वी से यह वी से यह वी से यह गलत है यह वह यह थो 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 गश्कारटा ना कॉंब यूज करता है स्पैनर्ज तो एक मिकैनिक यूज करता है बाइट करने के जो हता है अचीवर सेक्श्टन है दो नमर का कौश्चन होगा given house can be categorized into two groups on the basis अलग अलग तरीकी है एक तो वन है टू है थ्री है ठीक है portable and temporary house movable and portable house temporary or permanent house temporary and special house कौन से टाइप के category में ये सूट होता है ये सूट होता है C में Hema is a nomad to earn her daily bread she works as a helper in three homes which are located on different floors of a building she lives in P and works in Q which of the following options correctly identifies P or Q P or Q होंगे क्या आखिर Hema lives in a temporary house and works in a permanent house located on different floors तो इसका correct option है C इसी को दिखना है ना आगे बढ़ते है एटींद पे study the given flow chart carefully nylon and silk are represented by the letters dash and dash respectively P is a synthetic fiber and इसका correct है R is silk flow chart का है ये राना है flow chart इसके बराबर में दे रखा है natural है P है P तो silk हो गया does it come from R है it does not come from R ये है तो ये होगा हमारा जो silk है तो ये option जो सही बैट रहा है 18 का A बैट रहा है P और R ठीक है 19 पर चलते हैं अनेम पर नेम हाव मेनी प्रोफेशनल्स हर र हीडन इन दीविंट वर्ड ग्रेड 19 त में बॉहत इजी है फार्मर दिख रहा है मंजे एक तो साफ साफ और क्या के दिख रहा है मुझे फार्मर की कुल्हाडडी दिख रही है SPADE और क्या दिख रहा है मुझे कुछ नहीं देख रहा मुझे पॉर्टर हो गया ठीक है तो फाइव डिफेंट कितने हमारे पास आए हैं यह फाइव वन टू थ्री फोर फाइव जो यह है ना स्पेडी कुलाडी होती है तो इसे तो गिनुई मत वन टू थ्री फोर फाइव फावडा बोलते हैं फावडा कौन यूज करता है जो मैंने आपको बताया था स्पेड यह जो स्पेड है फावडा खोदने के लिए काम आता है कौन यूज करता है ठीक है यह हो गया है हमारे सारे questions एकलिफ वीडियो में मिलेंगे OMR फिल करते रहे ना हाथ बाइच्ष्ण ठीक है उसे फिल कर देना बाई झाल झाल झाल